तो मैं हूँ राजेश बडरिया और computer4Quant channel के अंदर आपका स्वागत है। तो देखिए स्टूडेंट्स, इससे पहले हमने जो भी प्रोसेस के ट्रांजिशन डायग्राम्स थे वो पढ़ लिए हैं, ट्रांजिशन स्टेट्स थे वो पढ़ लिए। तो प्लीज़ जो भी स्टूडेंट्स हैं उन्होंने अगर वो वीडियो नहीं देखा है तो जाके देख लीजिए। अब हम पढ़ रहे हैं शेड्यूलर्स। देखिए scheduler वेरी इंपॉर्टेंट है और एग्जाम के अंदर शेड्यूल के अंदर सीधे सीधे क्वेश्चंस आते हैं। तो scheduler क्या होते हैं? तीन तरह के scheduler होते हैं। देखिए scheduler का वर्क कहाँ रहता है? जब भी एक प्रोसेस आएगा तो उसको शेड्यूल करना, प्रोसेसेस को शेड्यूल करने का काम कौन करता है? scheduler करता है, ये ध्यान रखना है आपको। और scheduler तीन तरीके के होते हैं, ठीक है। किस किस स्टेट के ऊपर किस किस जगह scheduler काम करेंगे या कौन सा scheduler काम करेगा वो हम इसके अंदर देखेंगे, और अगर वो काम करेगा तो क्या काम करेगा ये चीज़ हम इसके अंदर देखेंगे। तो देखिए scheduler तीन प्रकार के होते हैं, long term scheduler, short term scheduler और medium term scheduler, ठीक है। यहाँ मैंने आपको कुछ थ्योरी दे रखी है तो आप देख सकते हैं। अब हम चलते हैं, मैं आपको बता देता हूँ। देखिए long term scheduler क्या होता है? लॉन्ग टर्म इसके नाम में ही लिखा हुआ कि अगर इसका काम क्या रहता है कि भाई जैसे कोई प्रोसेस क्रिएट हुआ तो long term scheduler का काम क्या रहता है कि कौन कौन से प्रोसेस को इसको सेलेक्ट करना है। ओके, क्रिएट के लिए देखिए प्रोसेस दो तरह के होते हैं, सीपीयू बाउंड और आईओ बाउंड। मैंने आपको बताया था पिछले वीडियो के अंदर। सीपीयू बाउंड प्रोसेस कौन से होते हैं? जो सिर्फ कंप्यूटेशन करने का काम करते हैं, वो क्या करेंगे, सीपीयू को बिजी रखेंगे। और आईओ बाउंड प्रोसेस क्या रहेंगे, जो सिर्फ इनपुट आउटपुट का काम करेंगे, वो क्या करेंगे, जो एक्सटर्नल डिवाइसेस कनेक्ट होगी, प्रिंटर है, स्कैनर है, मॉनिटर है, उनसे इनपुट लेना या आउटपुट देना, वो काम कौन करते हैं, आईओ बाउंड प्रोसेस करते हैं, ठीक है। तो long term scheduler का काम क्या है कि इन सीपीयू बाउंड और आईओ बाउंड से जो प्रोसेस है उनको वाइसली सेलेक्ट करना। मान लीजिए अब हम क्या चाहते हैं कि भाई सीपीयू का ज़्यादा से ज़्यादा यूटिलाइज करें, तो उसने सारे प्रोसेस क्या कर दिए, सीपीयू बाउंड सेलेक्ट कर लिए, तो क्या हो जाएगा, इसने सारे प्रोसेस क्या कर दिए, long term scheduler यहाँ वर्क करता है। Okay, long term scheduler new के यहाँ पे जब भी भाई नया प्रोसेस लेके आएगा तो कहाँ लेके आएगा, न्यू के अंदर ही लेके आएगा। एंट्री लेवल पर काम कौन करता है, long term scheduler. प्रोसेस को सेलेक्ट करने का काम कौन करता है, long term scheduler. ओके, तो अगर मान लिया उसने सारे प्रोसेस सीपीयू बाउंड ले लिए, तो सीपीयू बाउंड प्रोसेस कौन सा है, जो सिर्फ जो कंप्यूटेशन करने का काम करेंगे, मतलब इंपॉर्टेंट है वो। तो रेडी के अंदर आया और जैसे ही रेडी के अंदर है उन प्रोसेस को क्या कर दिया, रनिंग के अंदर दे दिया कि भाई सीपीयू के पास जाओ आप, आप कंप्यूटेशन काम करो। तो देखिए उससे क्या हो जाएगा, कोई भी प्रोसेस ब्लॉक होकर वेटिंग क्यू के अंदर नहीं आएगा। ओके, ब्लॉक हो गई ना, वेटिंग क्यू के अंदर प्रोसेस कब आ जाएगा, जब आईओ रिक्वेस्ट आएगी। तो अगर सारे प्रोसेस सीपीयू बाउंड ले लिए तो कोई प्रोसेस ब्लॉक नहीं होगा और वेटिंग क्यू हमेशा क्या रहेगी, खाली की खाली रहेगी। दूसरा देखिए, अगर सारे प्रोसेस आईओ बाउंड ले लिए मान लिया, तो क्या हो जाएगा, रेडी क्यू हमेशा खाली रहेगी, क्योंकि जैसे ही प्रोसेस आया उसको रनिंग के अंदर भेजा, रनिंग स्टेट ने क्या उसको ब्लॉक करके वेटिंग के अंदर डाल दिया। आप पहले आपका काम करके आइए, आप पहले आपका काम कर, आप पहले बात कर लीजिए, समझ गए ना, मैंने डॉक्टर का एग्जाम्पल दिया था। तो उससे क्या हो जाएगा, रेडी क्यू हमेशा क्या रहेगी, खाली रहेगी, ये आपको ध्यान रखना है। तो ये एक स्टेबल सिस्टम का ये एक, इससे क्या होता है, सिस्टम स्टेबल नहीं रहता है, ठीक है ना। होना यह चाहिए कि सारी चीज़ें एवरेज रूप के अंदर होनी चाहिए, जितने प्रोसेस अंदर आए उतने प्रोसेस ही बाहर भी एग्जीक्यूट होना चाहिए, बाहर भी निकलने चाहिए। जैसे अगर कुछ प्रोसेस अंदर आए सिस्टम के अंदर तो वो काम करके ख़त्म भी होना चाहिए। ऐसा नहीं कि कुछ प्रोसेस यहाँ पे ही ब्लॉक पड़े हुए हैं या कुछ प्रोसेस यहाँ पे ही भरे पड़े हुए, ऐसा नहीं हो सकता, ठीक है ना। तो long term scheduler क्या करेगा, प्रोसेस को सेलेक्ट करेगा सीपीयू बाउंड और आईओ बाउंड, इस तरीके से उन प्रोसेस का मिक्स सेलेक्ट करेगा, जिससे क्या करेगा, सिस्टम स्टेबल रहे। ओके, और जो भी प्रोसेस long term शेड्यूल करेगा उसका इफेक्ट पूरे ट्रांजिशन के दौरान पड़ेगा, ये देख लो आप। जैसे इसने आईओ बाउंड ले लिया तो देख लीजिए वेटिंग के अंदर चला जाएगा, वेटिंग के अंदर उसकी बात खत्म नहीं हुई तो फिर सस्पेंड वेट के अंदर चला जाएगा, उसके बाद फिर वो सस्पेंड रेडी के अंदर जाएगा, फिर वापस रेडी के अंदर जाएगा। तो जो भी डिसीजन long term शेड्यूल रहेगा उसका इफेक्ट कहीं ना कहीं ट्रांजिशन के अंदर लॉन्ग टर्म तक पड़ेगा। तो ये आपको ध्यान रखना है। long term scheduler <clears throat> का काम क्या है, सीपीयू बाउंड और आईओ बाउंड से मिक्स प्रोसेस सेलेक्ट करना। ओके, और ये control degree of multi programming ध्यान रखना है। Degree of multi programming control कौन करता है, long term शेड्यूल करता है। ऑब्वियस सी बात है, अगर long term schedule process select कर रहा है और डिग्री ऑफ मल्टी प्रोग्रामिंग के अंदर क्या होता है, number of processes in main memory, जितने ज़्यादा प्रोसेस मेन मेमोरी के अंदर आएंगे उतने क्या रहेगा, सीपीयू बिजी रहेगा, उतना क्या होगा, सीपीयू की एफिशिएंसी बढ़ेगी। यही तो हम चाहते हैं, degree of multi programming achieve करना, एफिशिएंटली करना और इंक्रीज करना, ठीक है। तो डिग्री ऑफ मल्टी प्रोग्रामिंग कौन हैंडल करता है, long term scheduler. ओके, तो मेरे ख्याल से आपको long term scheduler समझ में आ गया होगा। चलिए स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हम चलते हैं short term scheduler कहाँ वर्क करता है। देखिए short term शेड्यूलर क्या करता है, decide which process to go in running state. Okay, और short term scheduler क्या, इसको डिस्पैचर भी बोलते हैं, डिस्पैचर, ठीक है। और short term scheduler कर करता है यहाँ पे, short term scheduler क्या करता है, रेडी स्टेट से किन प्रोसेस को लेके आपको रनिंग स्टेट के पास भेजना है, ये काम कौन करता है, short term scheduler. क्योंकि इसका काम क्या होता है, शॉर्ट होता है बस, भाई जो प्रोसेस तैयार है, माल तैयार है, जो रॉ मटेरियल तैयार है, उसको क्या करना है, कंप्यूटर सीपीयू को देना है कि भाई आप लीजिए और ये काम करिए। या मतलब जो पेशेंट तैयार है वेटिंग ली के वेटिंग लिस्ट के अंदर खड़े है, उसको क्या करेगा, आप लीजिए और आप डॉक्टर को बताएं। ओके, तो शॉर्ट टर्म के लिए जो इम्पैक्ट होता है इसका प्रभाव सिर्फ शॉर्ट टर्म के लिए, ठीक है। अगर उसने डॉक्टर को बता दिया तो टर्मिनेट हो जाएगा, ओके ना। तो शॉर्ट टर्म के लिए जो इफेक्ट है वो कौन करता है, short term scheduler. ये आपको ध्यान रखना है। Decide which process to go in running state, कौन सा प्रोसेस रनिंग स्टेट के अंदर जाएगा डिसाइड कौन करेगा, short term scheduler. Long term scheduler यहाँ रहता है, new state, short term scheduler यहाँ वर्क करता है। फिर देखिए medium term scheduler reduces degree of multi programming, less resource और स्वैपिंग। देखिए अब medium term scheduler कहाँ वर्क करता है, यहाँ करता है ना, इनके बीच में, यहाँ पे medium term scheduler. मेरे ख्याल से आपको समझ में आ रहा होगा। medium term scheduler इसका क्या वर्क करता है, जहाँ पे मेमोरी कम है, जहाँ पे रिसोर्सेस कम है, और सॉरी बहुत सारे प्रोसेस आ गए एक साथ, ठीक है ना। तो क्या करेगा, जैसे कुछ प्रोसेस है वेटिंग के अंदर आएगा उन, और आपको वेटिंग को मैंने बताया था आपको कि ये सेकेंडरी मेमोरी के अंदर है, न्यू रेडी मेन मेमोरी के अंदर है, रनिंग जो स्टेट है वो मेन मेमोरी के अंदर है, वेटिंग स्टेट है मेन मेमोरी के अंदर है, सस्पेंड रेडी सेकेंडरी मेमोरी के अंदर है और सस्पेंड वेट सेकेंडरी मेमोरी के अंदर है। तो देखिए बहुत सारे प्रोसेस आ गए वेटिंग के अंदर और हम चाहते हैं कि मेन मेमोरी खाली करें, तो क्या करेंगे उसको मैं मीडियम टर्म शेड्यूल क्या करेगा, उनको सस्पेंड वेट के अंदर भेज देगा। बहुत सारे प्रोसेस आगे रेडी क्यू के अंदर और मेन मेमोरी खाली करना चाहते हैं तो वो क्या करेगा, उनको सस्पेंड रेडी के अंदर भेज देगा। रेडी तो है ही पर उनको मेन मेमोरी के अंदर करके सेकेंडरी मेमोरी के अंदर स्टोर करेगा ताकि मेन मेमोरी के अंदर जगह हो जाए और जो प्रोसेस आ चुके हैं उनको कंप्लीट कर दिया जाए। कम मेमोरी है इसलिए उनको क्या करते हैं, मेन मेमोरी से खाली करके सेकेंडरी मेमोरी के अंदर डाल देते हैं। ओके, तो ये क्या हो गया, degree of multi programming reduce हो रही ना। प्रोसेस मल्टी प्रोग्रामिंग के अंदर क्या होता है, डिग्री ऑफ मल्टी प्रोग्रामिंग के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा प्रोसेस हम मेन मेमोरी के अंदर लेके आते हैं। और यहाँ पे ये क्या कर रहा है मीडियम टर्म scheduler, ज़्यादा से ज़्यादा प्रोसेस प्रोसेस जिनकी जरूरत नहीं वो क्या कर रहा है, उनको मैं सेकेंडरी मेमोरी के अंदर भेज रहा है, सेकेंडरी मेमोरी के अंदर भेज रहा है ताकि उसकी मेमोरी मेन मेमोरी के अंदर बच जाए। ओके, उसको क्या बोलते हैं, स्वेपिंग। इसी को क्या बोलते हैं, जब आपको मेन मेमोरी से और सेकेंडरी मेमोरी के अंदर लेके आ रहे हो तो swap in swap out. Okay, तो उम्मीद है स्टूडेंट्स आपको अच्छे से समझ में आया होंगे। तो प्लीज़ अगर अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें, वीडियो को शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.